Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. अब मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम चैनल पर, और आशा करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नतापूर्वक अपने सभी कार्यों को कर रहे होंगे। ध्यान से सुनिएगा, आज एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना के साथ मैं आपके समक्ष उपस्थित हुई हूं। यहां पर ध्यान दीजिए। यस, आपको पता ही होगा, ज्ञात ही होगा कि CBSE द्वारा आपके हर एक पाठ्यक्रम में, चाहे वो हिंदी का हो या सभी विषयों के पाठ्यक्रम में, कुछ ना कुछ परिवर्तन किए गए हैं और आपने संभवतः वो पीडीएफ भी देखी होगी जो CBSE द्वारा रिलीज की गई है। लेकिन यहाँ पर उसकी हम चर्चा करने वाले हैं ताकि आपके मन में यदि कोई भ्रम है कि जो चैप्टर्स नहीं हैं या जो चैप्टर्स हटा दिए गए हैं जिन पाठों को या जिस भी विषय से हम बात करते हैं अपनी हिंदी की, ठीक है, तो रैशनलाइज कंटेंट की आज हम बात करेंगे इस वीडियो में, जिसमें आपको ये पता चलेगा कि जो चैप्टर्स अब आपके पाठ्यक्रम से हटा दिए गए हैं वो कौन-कौन से पाठ हैं। साथ ही साथ अब जो पाठ हटा दिए गए हैं तो फिर वो पुस्तकों में क्यों है? यदि CBSE द्वारा हटाए गए थे तो न्यू पुस्तकें आनी चाहिए थी, नई पुस्तकें आ जाती जिसमें वो चैप्टर्स नहीं होते। उसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं कि यदि आपने वो पाठ पढ़ लिए गए हैं या आपके द्वारा वो पाठ पढ़ लिए गए हैं तो उसमें आपको पछताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कोई भी ज्ञान, कोई भी जानकारी कभी बेकार नहीं जाती। कभी भी उसमें ये नहीं होता कि ओहो हमने ये क्यों कर लिया। यही आप देखने वाले हैं कि जो चैप्टर्स हटा दिए गए हैं उनका क्या करना है, और अब जो चैप्टर्स हैं उनसे तो परीक्षा में प्रश्न पूछे ही जाएंगे, लेकिन जो हटा दिए गए हैं वो भी क्या एकदम हमने पढ़ लिए तो हमें पछताना चाहिए, अब हम क्या करें, <laughs> उसी की चर्चा हम करने वाले हैं। तो किसी भी प्रकार का आपको जो रैशनलाइज कंटेंट है उससे संबंधित कोई भी डाउट नहीं रहेगा। आपको पता है हमारे Course A की हम बात करते हैं, 10th class CBSE और एनसीईआरटी जो बुक्स हैं Course A में, आपको पता है हमारी दो पाठ्य पुस्तिकाएं हैं। हमारी मुख्य पाठ्य पुस्तक है क्षितिज भाग दो, और उसी के साथ साथ एक और हमारी पुस्तिका है जो पूरक पाठ्य पुस्तिका है, नाम है कृतिका। क्षितिज हमारी मेन पाठ्य पुस्तक है, तो उससे कौन-कौन से पाठ हैं और क्यों हटा दिए गए हैं। अब आप सोच रहे हैं कि वाह मजा आ गया, चैप्टर्स कम हो गए। <laughs> हाँ, ये भी एक कारण है कि आपके कंधों पर जो बोझ था उसको कम किया गया है कि अब होगी वार्षिक परीक्षा, तो उसमें जितने भी कुछ ना कुछ कंटेंट हर एक सब्जेक्ट से थोड़ा सा पाठ्यक्रम कम किया गया है ताकि आपको किसी भी प्रकार का बर्डन ना लगे, कोई बोझ ना लगे, क्योंकि शिक्षा बिना बोझ के ही आनंददायी होती है। तो हम देखेंगे सबसे पहले क्षितिज का कि क्षितिज में कौन से पाठों को हटाया गया है। अब आपके मन में ये प्रश्न आ रहे होंगे कि ऐसा ना हो कि हमने जो पाठ पढ़ लिए हैं वो हट गए हों। <laughs> तो अभी आपके सभी प्रश्नों का समाधान यहाँ पर होने वाला है। पुनः मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ और सबसे पहले हम चलते हैं हमारी मुख्य पाठ्य पुस्तिका क्षितिज के पाठों की ओर कि इससे कौन-कौन से पाठों को हटा दिया गया है और किस तरह की सूची अब CBSE द्वारा आ, दिखाई जा रही है।
देखिए, पुनर्संयोजित पाठ्यक्रम सूची, अर्थात जो भी CBSE द्वारा पुनर् मतलब फिर से पुनः निर्माण किया गया है कि इन पाठों को अब नहीं शामिल किया गया है इन परीक्षाओं में जो आपकी आने वाली परीक्षाएं होंगी। जैसे आपको पता है ना, निर्धारित पाठ्य पुस्तकें एनसीईआरटी द्वारा प्रकाशित हमारी क्षितिज भाग दो कक्षा दसवीं Course A, साथ ही साथ कृतिका भाग दो एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तिका है जो कि पूरक पाठ्य पुस्तिका है। अब यहां पर देखिए कि निम्नलिखित पाठों से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, कहां नहीं पूछे जाएंगे, कब नहीं पूछे जाएंगे? आपकी परीक्षाओं में, चाहे वो आपके क्लास से संबंधित आपके कक्षा परीक्षण हो, क्लास टेस्ट हो, या आपके प्री बोर्ड्स हो, या आपके बोर्ड्स हो, इस इन पाठों से संबंधित कोई भी प्रश्न आपकी परीक्षाओं में नहीं पूछे जाएंगे। ध्यान से सुनिएगा बात को कि काव्यखंड, क्योंकि हमारी जो पाठ्य पुस्तिका है क्षितिज, उसमें सबसे पहला जो खंड है वो हमारा काव्यखंड है, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो सूची तैयार की गई है वो काव्यखंड से गद्यखंड की ओर गई है। काव्यखंड की हम बात करें तो प्रश्न जो तीसरा चैप्टर है, हमारी तीसरी कविता है, कवि देव द्वारा रचित सवैये और कवित, पूरा पाठ हटा दिया गया है। अर्थात इस संपूर्ण पाठ से, पाठ चैप्टर नंबर जो थ्री है, देव, कवि देव द्वारा रचित सवैये और कवित, इससे कोई प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। इसमें आप किसी प्रकार का भ्रम अपने मन में मत रखिएगा, क्योंकि इसमें दो सब पार्ट्स हैं। पार्ट जो तीन है हमारा देव द्वारा रचित, उसमें सवैया है और कवित है, तो दोनों को ही हटा दिया गया है, अर्थात संपूर्ण पाठ हटा दिया गया है, पार्ट तीन, ठीक है, समझ में आया। अब है हमारा गिरिजा कुमार माथुर द्वारा रचित छाया मत छूना। छाया मत छूना को भी हटा दिया है। छाया पूरा पाठ, संपूर्ण पाठ गया है, उसका कवि परिचय से लेकर जितना भी, मतलब संपूर्ण पाठ, इससे कुछ भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। एक और पाठ है हमारा कन्यादान। कन्यादान अब हो सकता है आपने पढ़ लिया हो या आपने घर में रीडिंग लगा ली हो और अच्छे लगे हो ये चैप्टर्स, और आप सोच रहे होंगे ओहो ये चैप्टर्स क्यों हट गए। मैं वो भी आपको बताऊंगी कि यदि आपने पढ़ लिए हैं तो पछताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो काव्यखंड से हमारे तीन चैप्टर्स पूरी तरह से हटा दिए गए हैं CBSE द्वारा। CBSE द्वारा ये सब तीनों चैप्टर्स काव्यखंड से हट गए हैं। देव द्वारा रचित सवैया और कवित्त, गिरिजा कुमार माथुर जी द्वारा रचित छाया मत छूना और ऋतुराज जी द्वारा रचित कन्यादान, ये पूरे पूरे पाठों को हटा दिया गया है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि काव्यखंड से तीन चैप्टर्स कम हो गए हैं। खुशी हुई?
हुई होगी। चलते हैं गद्य खंड की तरफ। यहां पर है महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन। स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, इस पाठ को गद्य खंड से ये और दो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी द्वारा रचित मानवीय करुणा की दिव्य चमक और महावीर प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, गद्य खंड से दो पाठों को हटा दिया गया है। काव्य खंड से तीन पाठ हटाए गए हैं और गद्य खंड से दो पाठों को हटाया हटाया गया है। अर्थात आपकी क्षितिज पाठ्य पुस्तक से टोटल कुल पांच पाठों को हटा दिया गया है। इन पांचों पाठों से आपकी परीक्षा में कोई भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। इतना क्लियर है, इतना समझ लीजिए कि आपको परीक्षा हेतु, परीक्षा के लिए इन पाठों को पढ़ने या तैयार करने की आवश्यकता नहीं है। इनकी तैयारी की आवश्यकता आपको परीक्षाओं के लिए कतई नहीं है, तो ये परीक्षा उपयोगी नहीं है, पूर्ण रूप से हट चुके हैं। क्लियर हुआ? देखिए अब चलते हैं हम हमारी पूरक पाठ्यपुस्तिका कृतिका की ओर। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे आपने ये तो बताया नहीं कि हटाए गए पाठों का क्या करना है। थोड़ा सा धैर्य रखिए, बताने वाली हूं। कृतिका हमारी जो कि पूरक पाठ्य पुस्तिका है, सप्लीमेंट्री रीडर्स जिस तरह से होती है अंग्रेजी में, तो इसमें क्षितिज भाग दो एनसीईआरटी द्वारा है, कृतिका भी एनसीईआरटी द्वारा है। अब निम्नलिखित पाठों से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। कौन कौन से पाठों से? एक है हमारा यही ठैया झुलनी हैरानी ओरामा और एक है हमारा जॉर्ज पंचम की नाक। ठीक है, इन पाठों से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। समझ में आया कि जॉर्ज पंचम की नाक और यही ठैया झुलनी हैरानी ओरामा, ये पूरे पूरे चैप्टर्स, मतलब कंप्लीट चैप्टर जो है यही ठैया झुलनी हैरानी रामा और जॉर्ज पंचम की नाक, इन दोनों पाठों से कोई भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। जबकि आपकी कृतिका में सिर्फ पांच ही चैप्टर्स हैं, जिसमें से दो हट चुके हैं। अब आपके सिलेबस में बचे हैं सिर्फ तीन चैप्टर्स। ठीक है, बोझ कम हुआ, पांच वहां से गए आपके, क्षितिज से पांच चैप्टर्स हटा दिए गए हैं, उन पांचों चैप्टर से कोई प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। ठीक उसी तरह से कृतिका से दो चैप्टर्स हट गए हैं, तो टोटल ठीक है, समझ में आया ना? आपको पता है ना कि यहां जो हुए हैं तीन और दो पांच यहां से और दो वहां से, तो टोटल सात चैप्टर्स आपके हट गए हैं। कृतिका से दो और क्षितिज से पांच, काव्यखंड से तीन, गद्यखंड से दो, कृतिका से दो। तो इन पाठों की आपको परीक्षा के लिए तैयारी करने की अब आवश्यकता नहीं है।
अब चलते हैं कि जो चैप्टर्स हटा दिए गए हैं क्या वो बिल्कुल भी उपयोगी नहीं है यदि हमने पढ़ लिया तो? क्योंकि कृतिका का तो दूसरा ही चैप्टर है, जॉर्ज पंचम की नाक, यदि पढ़ लिया है तो हमारी तो मेहनत बर्बाद गई। नहीं, मेहनत हो कभी भी किसी भी आ, कोई जानकारी हो या कोई ज्ञान अर्जन हमने कर लिया है या हमने मेहनत की है या परिश्रम किया है या अपना समय दिया है, वो कभी भी बर्बाद नहीं जाता है और उसमें हमें पछताने की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? देखिए बता देती हूँ, इतना सोचिए मत, मैं बता देती हूँ। ये अध्याय भले ही आपके पाठ्यक्रम से हटा दिए गए हैं, लेकिन ये आपकी जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, जैसे खास तौर से हम बात करें ओलंपियाड्स की, ठीक है, तो यहाँ पर फिर ये सभी परीक्षाओं के लिए बहुत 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 महत्वपूर्ण है। जब भी आपके भाषा से संबंधित प्रश्न आते हैं तो हिंदी से संबंधित ये प्रश्न आ सकते हैं, इन पाठों से प्रश्न आ सकते हैं। तो आपने यदि पढ़ लिए हैं तो बिल्कुल पछताने की आवश्यकता नहीं है। आपको पता है ना कि कोई भी परीक्षा जैसे K V P Y, I I T J E N, NEET, olympiad, N T S C, U P S C, S S C, railways आदि जो भी परीक्षाएं आप देने वाले हैं भविष्य में, उनमें संभवतः इन पाठों से एक आध एक आध प्रश्न आ जाए और वहां तो हम पॉइंट जीरो टू फाइव या इतने नंबर पाने के लिए भी लालायित रहते हैं और हम एक एक अंक, एक एक अंक से भी कम अंकों को जोड़ जाड़ के हम मतलब वहां तो पॉइंट से रह जाते हैं ना, ठीक है। तो यदि हमने पढ़ लिया है तो बिल्कुल भी पछताने की आवश्यकता नहीं है। और यदि हम बात करें दसवीं की, तो दसवीं के लिए जो भी परीक्षा होगी, आपकी बोर्ड परीक्षा होगी, उनमें आपको इन पाठों की तैयारी करने की जरूरत नहीं है। कृतिका से दो चैप्टर्स हटाए गए हैं, यही ठैया झुलनिया रानी और रामा और जॉर्ज पंचम की नाक। क्षितिज से टोटल पांच चैप्टर्स हटाए गए हैं। काव्यखंड से पता है आपको, ठीक है, कौन कौन सा? देव द्वारा रचित सवैया और कवित, फिर हमारा छाया मत छूना गिरिजा कुमार माथुर द्वारा रचित, और एक है हमारा कन्यादान ऋतुराज जी द्वारा रचित। तो ये चैप्टर्स काव्यखंड से हैं। गद्य खंड से कौन कौन से हैं? स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन महावीर प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित, और एक और है हमारा सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी द्वारा रचित मानवीय करुणा की दिव्य चमक। ये चैप्टर्स अब आपके सिलेबस में नहीं है परीक्षा के लिए, आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए, दसवीं की परीक्षा के लिए, ठीक है। खुश हुए? हम्म, मोगैम्बो खुश हुआ। चलिए अब बिना बोझ के, बिना किसी टेंशन के या चिंता के आप करेंगे बहुत अच्छे से पढ़ाई। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हमेशा है। मैग्नेट ब्रेन्स हमेशा यही चाहता है कि आप अपनी पढ़ाई, पढ़ाई जो है उसको आराम से करें, निश्चिंत भाव से करें, इंटरेस्ट से करें, रोचक अंदाज में करें, ताकि उसका जो परिणाम होगा वो सकारात्मक आए, क्योंकि हम यही चाहते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स जिस भी लक्ष्य को पाने की कोशिश कर रहे हैं हम उनकी कुछ तो सहायता कर सकें। इसलिए कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की online school education Magnet Brains आप जैसे होनहार बच्चों के लिए प्रोवाइड करते हैं फ्री, और हमेशा इसी तरह के वीडियोस आपके लिए प्रोवाइड करते रह जाएंगे। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं, बाय बाय, थैंक यू।